हर बार की तरह इस स्टोरी में अब आ गया है murder twist जहां पर सानिया की जान लेवा हमले से हो गई है मौत तो अब ऐसे में ये देखना होगा काफी जादा interesting कि आख है किसने ली है सानिया की जान वैसे तो सानिया अर्मान के साथ उसके कंदे से कंधा मिला कर उसके प्लाइन में शुरू से ही शामल थी तो ऐसे में सोचने वाली बात है कि क्या अर्मान नहीं सानिया की जान ली है क्योंकि अर्मान के पास ऐसी कोई बड़ी बजा तो नजर आने ही रही सानिया को मानने की क्य प्रिटिया हरकत में अर्मान का साथ देही रही थी तो फिर आखिर सानिया के साथ ऐसा क्या हुआ सानिया की जान क्या वाके में रुद्राक्ष ने ली है यह सारे सवाल आमारी ओडियंस के दिमाग में ज़रूर खूम रही है लेकिन अगर स्टोरी लाइन की बात की जाए तो जिस तरीके से अर्मान और रुद्राक्ष के भी जगड़ा हुआ जिस तरीके से सानिया को छोड़कर प्रिशा की बाहों में रहने के अर्मान की शिद्दत वाली मोहबब सामने निकल कर आ रही है उससे तो यही लग रहा है कि अर्मान ने सोची समझी साज़िश बनाई है ताकि सानिया के मडर का इल्जाम रुद्राक्ष पर आजाए और वो हमेशा हमेशा के लिए प्रिशा से दूर हो जाए क्योंकि मडर के इल्जाम में रुद्राक्ष को हो जाए की जेल और प्रिशा को सम्हालने की नाटक में अर्मान एक बार फिर से हो जाए का करीब और जैसे प्रिशा रुद्राक्ष के पीछे से अर्मान के साथ पहले रहती थी वो वैसे ही उसके साथ वहना जाता है हो सकता है इसी planning plotting को पूरी करते हुए अर्मान नहीं सानिया की जान ले ली हो और सब को ये दिखाने की, समझाने की, मनाने की कोशिश कर रहा है कि रुद्र ही है जिसने ली है सानिया की जान वैसे एक बात तो तैय है कि अर्मान को ये बात confirm है कि प्रशा मर्डरर नहीं है क्योंकि अगर उसने सानिया की जान ली है तो for sure उसे पता है प्रशा बेकसूर है Secondly, अगर अर्मान ने सानिया की जान नहीं बिली है तो प्रशा ऐसा कुछ कर नहीं सकती क्योंकि उसके पास ना मोटिव है और ना ही वो अर्मान को हांसल करना चाहती है कि वो सानिया को मार करके अर्मान को अपने पास ले ले तो आखिर ऐसे में कौन है कल्प्रिट कौन ले सकता है सानिया की जाना आपको क्या लगता है कॉमेंट ज़रूर करें साथ ही इस वीडियो को लाइक शेयर करके चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले